घर में यूज होने वाला एक ऐसा प्रोडक्ट जिसे हम में से लगभग सभी लोग पूरी तरह से इग्नोर करते हैं और इसी बात का सारे brands फायदा उठाते हैं, क्योंकि एक ही ब्रांड के अंदर सिमिलर दिखने वाले न जाने कितने मॉडल्स आपको देखने को मिलेंगे Iron में, चाहे वो Dry Iron हो या Steam Iron. आपकी कंफ्यूजन का एंड आज इस वीडियो के अंदर होने वाला है, क्योंकि मैं Vineet Malhotra आपको आज बताऊंगा कि 2023 की Best Iron कौन सी है हर बजट में, चाहे आप एक हजार रुपए से नीचे की Iron लेना चाहें, चाहे आप चार हजार या पांच हजार की Iron लेना चाहें, this is the right video for you. Government of India की गाइडलाइंस के अनुसार मेरा आपको ये बताना बहुत ज्यादा जरूरी भी है और आप मेरे दोस्त हैं इसलिए ये मेरा फर्ज है ताकि आपको बताऊं कि इस वीडियो के अंदर दिखाए जाने वाला या नहीं दिखाए जाने वाला कोई भी प्रोडक्ट मुझे किसी ब्रांड ने नहीं भेजा। इन सभी Irons को मैंने खुद खरीदा है और लगातार पिछले छह महीने से ज्यादा से हम इसकी testing कर रहे हैं और उस testing के अंदर हमारे पसीने भी छूटे और बहुत सारे कपड़े प्रेस भी हुए, क्योंकि हम ये चाहते थे देखना कि कौन सी Iron सबसे ज्यादा अपने क्लेम को पूरा करती हुई हमें दिखती है। इन सबको कंपेयर करने के बाद मैंने आपको ये वीडियो दिखाया। मैं कोई स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाता इस चैनल पे। मेरी कमाई का सोर्स सिर्फ एक है, वो है आप। जब आप जैसे दोस्त मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे अफिलिएट लिंक को यूज करते हैं और चाहे कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपके प्राइस को एक रुपया भी बदले बिना इस चैनल की थोड़ी सी फाइनेंशियल मदद होती है और वो थोड़ी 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 मदद इकट्ठी करके हम पूरे साल ऐसी testing कर पाते हैं और आप तक ऐसे वीडियोस दिखाते हैं, ऐसे कंपैरिजन वीडियोस जिससे आप एक सही फैसला लेके एक सही प्रोडक्ट जो best वैल्यू फॉर मनी है उसे खरीद पाते हैं। अब चलिए सबसे पहले आपको Dry Irons का कंपैरिजन दिखाता हूं छोटा सा। Best iron in India 2023 की मेरी लिस्ट में, या फिर मैं ऐसे कहूं कि best iron under 1000 rupees की मेरी लिस्ट में दो Irons आती हैं। अब ये ऐसी प्राइस कैटेगरी है, एक ऐसी प्राइस रेंज है जिसके अंदर आपको Dry Iron ही मिलेगी अच्छी क्वालिटी की, और बहुत सारी Dry Irons हैं हर ब्रांड में, लेकिन मैंने चूज करी हैं दो, क्योंकि दो टाइप की चॉइसेस होती हैं हम में से ज्यादातर लोगों की, और वही चॉइसेस मैं आपको बताने वाला हूं। पहली मैंने चूज करी है हेवल्स की Dry Iron और दूसरी मैंने चूज की है फिलिप्स की Dry Iron. लेकिन इन दोनों में एक बेसिक और एक बहुत बड़ा फर्क है कि ये दोनों के वेट में सबसे ज्यादा अंतर है। हेवल्स की जो Iron है वो एक लाइट वेट Iron है, क्योंकि अलग-अलग लोगों की अलग-अलग पसंद होती है, अलग-अलग तरीके से वो उस प्रोडक्ट को यूज करना चाहते हैं। और अगर आपको एक लाइट वेट Iron की जरूरत है देन हेवल्स की ये dry iron I think is the best.
एंड दूसरी है फिलिप्स की हैवी वेट Dry Iron. कुछ लोग अपनी पसंद के हिसाब से हैवी वेट Iron यूज करना चाहते हैं तो उनके लिए ये फिलिप्स की Iron बहुत ज्यादा शानदार है। हेवल्स की Iron 1100 वॉट की पावर के साथ आती है, जबकि फिलिप्स की 1000 वॉट के साथ। और आपको थर्मोस्टेट कंट्रोल भी देखने को मिलेगा, या फिर आप उसे टेम्परेचर कंट्रोल कह सकते हैं for different types of fabrics. लेकिन एक फर्क है फिलिप्स और हेवल्स की Iron में, आपको फिलिप्स में 180 डिग्री की स्वेवल कॉर्ड मिलेगी, जबकि हेवल्स में आपको यही कॉर्ड 360 डिग्री स्वेवल मिलेगी। दोनों ही brands की Iron लेने पे आपको टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलेगी, चाहे वो हेवल्स हो या फिलिप्स। लेकिन इन दोनों Irons में दो और फर्क हैं। पहला, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि हेवल्स की लाइट वेट Iron है तो वो वे करती है approximately 880 grams, which is really really good. आपको एक किलो की भी Iron नहीं है। ये बहुत जबरदस्त और शानदार चीज होती है जब आप लाइट वेट Iron से you know कपड़े Iron करते हैं। और दूसरी, फिलिप्स की जो हैवी वेट Iron है वो वे करती है 1.35 केजीज। अब एक दूसरा फर्क और बताऊं, वो है कॉस्ट का। इन दोनों के प्राइस में थोड़ा सा फर्क है, रादर काफी फर्क है। हेवल्स की Dry Iron आपको इस समय कॉस्ट करेगी 750 rupees only, and that I think is a fantastic thing, क्योंकि साढ़े सात सौ रुपए के अंदर मेरे हिसाब से ये बेस्ट Dry Iron है। आपको फिलिप्स की जो हैवी वेट Iron है वो इस समय थर्टीन हंड्रेड रुपीज की कॉस्ट करेगी, एंड ट्रस्ट मी ये बिल्कुल सही प्राइस है इस Iron का, क्योंकि ये जो मेटल यूज करा है that is of a very very good quality, and ये iron, you know the iron itself is of a very very good quality. इन दोनों से आपको, अगर आपकी इस टाइप की रिक्वायरमेंट है, आपको किसी टाइप की डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी। इन दोनों के लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, जाइए इसे चेक करिए। What are you waiting for? Okay, I get it, आपको ड्राई नहीं बल्कि एक Steam Iron चाहिए, लेकिन आपका बजट उतना ज्यादा नहीं है। नो प्रॉब्लम एट ऑल। आपको मैं बताता हूं, एक नहीं दो Iron एक बार फिर से, और दोनों इस बार कोइंसिडेंटली हेवल्स की Iron है। दोनों Irons बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी की हैं और एक आपको मिलती है 1250 वॉट की, लेकिन दूसरी आपको मिलती है 1400 वॉट की पावर के साथ। दोनों में आपको प्लास्टिक बॉडी मिलेगी और दोनों में आपको टेफ्लॉन कोटेड सोल प्लेट देखने को मिलेगी, लेकिन दोनों की सोल प्लेट के साइज में बहुत फर्क है। और क्योंकि ये Steam Irons हैं, इनके अंदर जो टैंक कैपेसिटी है यानी वाटर टैंक कैपेसिटी, वो दोनों में 110 ml और दूसरी में 180 ml की है। दोनों Irons में आपको 360 डिग्री स्वेवल कॉर्ड देखने को मिलेगी। दोनों आईएसआई सर्टिफाइड हैं, लेकिन ये जो 1400 वॉट वाली थोड़ी सी हेवल्स की बड़ी Iron है, ये थोड़ी ज्यादा फीचर्स के साथ आने वाली है। इसके अंदर आपको वेरिएबल स्टीम कंट्रोल देखने को मिलेगा और सेल्फ क्लीनिंग फंक्शन देखने को मिलेगा।
वेरिएबल स्टीम कंट्रोल एक बहुत अच्छा फीचर है क्योंकि अलग अलग टाइप के कपड़ों पे आपको अलग अलग टाइप की स्टीम डालनी है, थोड़ी कम किसी पे और थोड़ी किसी पे ज्यादा। जैसे लिनन के कपड़ों पे आपको थोड़ी ज्यादा स्टीम की जरूरत होगी, लेकिन नॉर्मल पॉलिएस्टर के कपड़ों पे आपको कम स्टीम से ही बहुत अच्छी Iron करे हुए मिल जाएंगे। So it is very very good अगर आपको इसकी जरूरत है तो। दोनों पे हेवल्स आपको टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देते हैं और प्राइस में भी कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। सो, अब आपको देखना है, आपको हेवल्स की फैबियो Iron लेनी है जो कि इलेवन हंड्रेड रुपीस की कॉस्ट करती है इस समय, या फिर आपको हेवल्स की एस्पायर चाहिए जो इस समय फिफ्टीन हंड्रेड रुपीस के आसपास कॉस्ट करती है। दोनों के लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। याद रखिएगा कि एस्पायर जो कि फोर्टीन हंड्रेड what की Iron है, जो कि बड़ी सोल प्लेट के साथ आती है, उसके अंदर आपको थोड़ी बड़ी सोल प्लेट से ज्यादा बेहतर Iron मिलेगी। डिसीजन इज कंप्लीटली योर्स, आपको अपने यूज के हिसाब से डिसाइड करना है। लिंक्स विल बी माइन जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, प्लीज उन्हें यूज करिएगा। आगे बढ़ते हैं और थोड़ी रेंज को ऊपर करते हैं ताकि आपको मैं थोड़ी अच्छी क्वालिटी के Irons के बारे में बता सकूं। और इस रेंज के अंदर अब आपको Steam Iron ही देखने को मिलेंगी। और इस समय मैं best iron in India 2023 की लिस्ट के अंदर आपको नेक्स्ट Iron बताने जा रहा हूं, इनालसा की 2000 वॉट की iron, which I think is a very very good steam iron. But Inalsa का एक जो क्लेम है वो मुझे थोड़ा सा ऐसे ही लगा, जिसमें वो कहते हैं कि 130 ग्राम पर मिनट की कॉन्टिन्यूअस स्टीम आपको इस Iron से देखने को मिलेगी। And I beg to differ. इस Iron में आपको प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलेगी जो कि scratch resistant ceramic sole plate के साथ आती है, लेकिन मेरे यूनिट पे बहुत ज्यादा स्क्रैचेस ऑलरेडी लगे हुए मिले थे। इसमें आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्ट्रीम दोनों देखने को मिलती हैं एज पर इनालसा, लेकिन मुझे दिखी नहीं, क्योंकि आप इसकी सोल प्लेट को ध्यान से देखें, आपको एक ही लाइन के अंदर इसी तरीके से होल्स दिखेंगे स्टीम के लिए सोल प्लेट पे। एंड हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्चुअली यही इसका एक कॉन लगा मुझे, क्योंकि इसके अंदर स्टीम ऑल ओवर नहीं पहुंचती कपड़ों तक। ये एक प्रैक्टिकल you know problem है वाइल आयरनिंग द क्लोथ्स, और यही हमने फील किया। अदरवाइज इसके अंदर आपको 270 ml का टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी, 360 डिग्री स्वेवल कॉर्ड देखने को मिलेगी, वेरिएबल स्टीम कंट्रोल देखने को मिलेगा। ये आईएसआई अप्रूव्ड Iron है और इसके अंदर भी आपको सेल्फ क्लीनिंग फंक्शन देखने को मिलेगा, which is a very very good thing. और ये Iron टू इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी के साथ भी आती है इनालसा की तरफ से, और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे एटीन हंड्रेड रुपीज का, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत शानदार कॉस्ट तो है, लेकिन 130 ग्राम्स पर मिनट की स्टीम कहां है वो हमें कहीं नहीं दिखी, क्योंकि इसकी स्टीम को यूज करते हुए हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगा कि 130 ग्राम्स की स्टीम है।
आई थिंक थोड़ी गड़बड़ हो गई इनालसा से, 13 ग्राम की जगह 130 लिख दिया शायद, हो सकता है, लेकिन ये Iron पे भी प्रिंटेड है, सो आई डोंट नो, मुझे ऐसा नहीं लगा। हाउएवर आई थिंक ये अठारह सौ रुपए की पूरी वर्थ रखती है। इस प्राइस के अंदर ये बहुत अच्छी Iron है और अगर आपकी you know आपको इन क्लेम से कोई फर्क नहीं पड़ता and you want to just use the iron, then go to the description box. आपको क्या करना है कि ब्रांड ने क्या क्लेम किया क्या नहीं, आपको प्रोडक्ट देखना है, अपने पैसों की वैल्यू देखनी है। और मैं ये कह सकता हूं कि अठारह सौ रुपए के अंदर यानी एटीन हंड्रेड रुपीज प्राइस के अंदर this is a very good one. Now go to the description box, इसके लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। Best iron in India 2023 की मेरी लिस्ट में इनालसा से भी बेटर Iron कौन सी है? अगारो की 2000 वॉट की Iron, जिसके अंदर अब आपको जेन्युइनली 30 ग्राम पर मिनट की स्टीम देखने को मिलेगी और ये भी 2000 वॉट की Iron है। डिसाइड योरसेल्फ, आपको कॉस्ट भी इसकी बताऊंगा आगे। ये Steam Iron प्लास्टिक बॉडी के साथ आती है और इसमें सेरामिक कोटेड सोल प्लेट आपको देखने को मिलेगी। इसमें आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्टीम देखने को मिलेगी, क्योंकि आप ये सोल प्लेट पे खुद ही देख सकते हैं कि स्टीम के लिए होल्स किस तरह से करे गए हैं। इसमें आपको थोड़ा सा बड़ा 320 ml का टैंक देखने को मिलेगा, यानी वाटर टैंक, और 360 डिग्री की स्वेवल कॉर्ड भी देखने को मिलेगी। एंड ऑब्वियसली ये वेरिएबल स्टीम कंट्रोल के साथ आने वाली Iron है, जिसमें आपको सेल्फ क्लीनिंग फंक्शन भी देखने को मिलेगा। एक दो अच्छे सेफ्टी फीचर्स इस Iron के अंदर दिए गए हैं, जो है एंटी ड्रिप फंक्शन और auto shut off. And yes, ये आईएसआई अप्रूव्ड Iron है। अगारो आपको देते हैं टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी इस Steam Iron पे, और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे लगभग टू थाउजेंड रुपीस का, which I think is a very very good price, क्योंकि इस Iron की जो सोल प्लेट है उसके अंदर जो होल्स हैं उसको देखने से ही आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये कपड़ों को किस तरीके से स्टीम करेगी और आपके कपड़े कितने अच्छे से इवनली Iron होते चले जाएंगे। Now that is a good thing which I liked in this iron, and that is why मेरे हिसाब से this is one of the best irons जो आप खरीद सकते हैं अंडर टू थाउजेंड रुपीज। एक्चुअली दो हज़ार की ही है, तो दो हज़ार रुपए के अंदर अगर आपको एक अच्छी Steam Iron चाहिए then this is the one to go for. इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आप यहीं पे वेट कर रहे हैं, जाइए। मुझे पता था आप नहीं जाएंगे क्योंकि आपको मैं अगला प्रोडक्ट जो बताने वाला हूं वो भी इसी कॉस्ट के आसपास है, लेकिन आपको उसमें और अगारो में चूज करना है। मैं जो बात कर रहा हूं वो है मॉर्फी रिचर्ड्स की 2000 वॉट की Iron के बारे में। इसमें एक छोटी सी कमी है बट एक बहुत बड़ी एडवांटेज भी है। सो, आपको देखना है कि आपको कौन सी Iron इन दोनों में से अच्छी लगती है। Choice will be yours, links will be mine. लेकिन ये जो मॉर्फी रिचर्ड्स की Iron है ये 2000 वॉट की पावर के साथ आने के साथ साथ आपको 11 ग्राम्स पर मिनट की कॉन्टिन्यूअस स्टीम देगी और ये प्लास्टिक बॉडी के साथ आने वाली Iron है जिसमें आपको सेरामिक कोटेड सोल प्लेट मिलेगी ऑब्वियसली, और ये भी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्टीम देती है आपको सोल प्लेट के थ्रू। और इसमें आपको थोड़ा सा और बड़ा 350 ml का टैंक देखने को मिलता है विद 360 डिग्री स्वेवल कॉर्ड, और डेफिनेटली आपको इसमें वेरिएबल स्टीम कंट्रोल भी देखने को मिलेगा और ये आईएसआई अप्रूव्ड भी है। इसमें आपको सेल्फ क्लीनिंग भी मिलेगी एंड you know सारे फीचर्स जो मॉडर्न डे होते हैं वही आपको इस मॉर्फी रिचर्ड्स की Steam Iron में देखने को मिलेंगे और आपको टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी भी मिलेगी मॉर्फी रिचर्ड्स यानी बजाज की तरफ से। एंड जिन लोगों को नहीं पता, मैं बता दूं कि बजाज के पास ही अब मॉर्फी रिचर्ड्स ब्रांड है, तो आप मॉर्फी रिचर्ड्स का कोई भी प्रोडक्ट लेंगे तो आप एक तरीके से बजाज का ही प्रोडक्ट ले रहे हैं और आपको बजाज से ही सर्विस मिलेगी। नाउ टू इयर्स की warranty is a very very good thing. आपको इसकी कॉस्ट बताऊंगा तो आप हैरान होंगे, ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज की ये कॉस्ट करती है, which I think is an excellent price for this particular steam iron. अब एक बहुत बड़ी एडवांटेज और एक छोटी सी डिसएडवांटेज मैंने आपको ये शुरू शुरू में बताया था, वो इस मॉर्फी रिचर्ड्स Iron की ये है कि इसमें बहुत लार्ज सोल प्लेट आपको देखने को मिलती है। The sole plate is very very good and big in size. जो छोटी सी डिसएडवांटेज है वो है 11 ग्राम्स की कॉन्टिन्यूअस स्टीम। उससे प्रैक्टिकली कोई खास फर्क पड़ता नहीं है, आपको इतना कोई खास मैटर करेगा नहीं। आपको देखना है कि larger area the iron is covering per minute, that is the big thing. जब हम Iron करते हैं कपड़ों को तो उसके अंदर जल्दी कपड़े Iron हो, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। एटलीस्ट मेरे लिए तो होता है, क्योंकि मुझे सुबह ऑफिस पहुंचना होता है और मैं जल्दी जल्दी Iron अपने कपड़े खुद ही करता हूं। So I need you know an iron जिससे जल्दी कपड़े Iron हो। थोड़ी छोटी सोल प्लेट होगी, थोड़ी सी ही मार्जिनली, तो उससे Iron उतनी जल्दी नहीं हो पाएंगे। So that is why I think Agaro और मॉर्फी रिचर्ड्स के अंदर आपको देखना है, आपको थोड़ी ज़्यादा स्टीम चाहिए, आप ज़्यादा इस टाइप के कपड़े पहनते हैं जिसमें थोड़ी क्रीज ज़्यादा होती है, तो you should go for Agaro. लेकिन अगर आपको थोड़े बड़े सरकमफ्रेंस का सोल प्लेट चाहिए, गो फॉर मॉर्फी रिचर्ड्स। दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। इस तरह से चूज करेंगे then you will buy the best product. What are you waiting for? Go. Best iron in India 2023 की मेरी लिस्ट में नंबर वन पे टॉप करने वाली वो Iron है जिसे मैं पर्सनली पिछले दो साल से लगातार यूज कर रहा हूं और आपको इसके वेयर एंड टीयर देख के ही ये समझ में आ जाएगा कि ये Iron बहुत ज्यादा यूज्ड है। यस, ये बहुत ज्यादा यूज्ड है। दो साल से मैं इसे कॉन्टिन्यूअस यूज कर रहा हूं एंड इसका नाम है Philips 2400 watt steam iron and this I think is the best steam iron that you can buy. ये थोड़ी एक्सपेंसिव है, यही इसका एक कॉन है और जो मैं आपको शुरू में ही बता रहा हूं। But if you want the quality, if you want the best quality, then this is the one to go for. इसके अंदर आपको बहुत स्टर्डी प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलती है, जो जितनी भी Irons मैंने देखी उससे थोड़ी ज्यादा स्टर्डी है और इसकी सेरामिक सोल प्लेट बहुत ज्यादा बेहतर क्वालिटी की है, जो मुझे अपने यूज से पता चला। इसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों टाइप की स्टीम आपको देखने को मिलती है और ये 30 ग्राम पर मिनट कॉन्टिन्यूअस स्टीम दे सकती है। इसमें आपको 200 70 ml वाटर टैंक देखने को मिलेगा और 180 डिग्री स्वेवल कॉर्ड देखने को मिलेगी। आपको इसमें एंटी ड्रिप सिस्टम भी देखने को मिलेगा, built in calcium clean slider भी देखने को मिलेगा और ये आईएसआई सर्टिफाइड भी है ऑब्वियसली, क्योंकि एक बहुत अच्छा फिलिप्स का प्रोडक्ट है। और आपको फिलिप्स इस पे देगा टू इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी। इस Iron को आप इस समय खरीद पाएंगे लगभग थर्टी टू हंड्रेड रुपीस का। और यहीं पे मैं आपको सबसे पहले इसके कॉन्स बताता हूं ताकि आपको पता चले कि मैं खुद यूज करने वाले प्रोडक्ट के भी कॉन्स बताता हूं, क्योंकि मैं इसे यूज भी कर रहा हूं और ऐसा नहीं है कि ये परफेक्ट प्रोडक्ट है। 180 डिग्री स्वेवल कॉर्ड, अगर ये 360 डिग्री होती तो ज्यादा बेहतर होता, और इतने पैसे देने के बाद भी मुझे 180 डिग्री स्वेवल कॉर्ड मिल रही है, दैट इज नॉट राइट. यहीं पे दूसरा कौन भी छुपा है, इतने पैसे देने के बाद, यानी ये थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, but what am I paying for? I am paying for the quality. ये क्वालिटी जो मुझे मिलती है, ये जो बिल्ड क्वालिटी या जो सोल प्लेट की क्वालिटी या जो कॉन्टिन्यूअस स्टीम मुझे मिलती है, वो उतनी ही है जितनी उन्होंने प्रॉमिस करी है, यानी जितनी फिलिप्स ने प्रॉमिस करी है। And let me tell you, trust me, ये जो Iron है ये सबसे बेहतर क्वालिटी Iron है। No words about the quality, no words about the ironing capacity. आपको चाहे दूसरे brands के अंदर थोड़ी सी लार्ज सोल प्लेट देखने को मिले, but according to me this is the perfect size sole plate, जिससे आपके कपड़े चाहे वो बहुत ज्यादा बड़े हों, you know, जैसे साड़ीज प्रेस होती हैं, या फिर आपको लिनन के कपड़े प्रेस करने हों जिसमें आपको कॉन्टिन्यूअस स्टीम की ज्यादा जरूरत होती है, दोनों में प्रॉपर सेटिस्फैक्शन मिलेगी। What are you waiting for? इसके लिंक्स दिए हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आपकी भी मेरी जैसी ही सोच है और अगर आपको क्वालिटी चाहिए and you don't worry about the kind of price it comes in, links are in the description box. Thirty two hundred rupees आज का प्राइस है, ये चेंज हो सकता है, जाइए। अगर आप अभी तक ये सोच रहे हैं कि इस Steam Iron को मैंने यहां क्यों रखा है, then let me tell you कि इस Steam Iron को हम ऑफिस में रखते हैं और मैं इसे खुद यूज करता हूं अपने कपड़ों को शूट से पहले Iron करने के लिए। This I think is the best product अगर आपको इस टाइप के प्रोडक्ट की ज़रूरत है, ऐसी Iron की ज़रूरत है जो आपको टेबल पे रख के इस तरह से Iron ना करनी हो और आपको सिर्फ only and only steam iron की ज़रूरत है, then this is the best one. आपको बहुत सारे brands की इस टाइप की Steam Iron मिलेगी, मैंने दो तीन को भी ट्राई किया है, लेकिन this is the best quality. ये गुड सिटी की Steam Iron है और ये सबसे ज्यादा रीजनेबल Steam Iron है जिसमें आपको सबसे बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी भी देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपको ये भी बता दूं कि अगर आपको आयरनिंग बोर्ड लेना है तो सस्ते बोर्ड्स को लेके आप छह या सात महीने में उसे फेंकने के लिए मजबूर हो जाएंगे। Buy a good ironing board, जिसका लिंक मैंने आपको ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। हम उसी को यूज भी करते हैं और उसे रेकमेंड भी। अब आप क्या वेट कर रहे हैं, जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी टाइप के लिंक्स आपको दे दिए हैं ताकि आप एक सही प्रोडक्ट खरीदें और आपको बेस्ट वैल्यू फॉर मनी मिले।
कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में, और ऐसे वीडियोस मैं और भी बहुत सारे बनाता हूँ। दो सजेशंस आपको जाते जाते दे के जा रहा हूं ताकि आप ऐसे ही थॉरली रिसर्च्ड और बहुत ज़्यादा अच्छे से थॉरली कंपेयर्ड वीडियोस को देख के अपने डिसीजन को बना सकें। मैं आपको फिर मिलता हूं अपने अगले ट्रू व्यू या फिर एक ट्रू व्यू कंपैरिजन में बहुत ही जल्दी। Thank you very very much.